नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं वीरत दुबे। आज हम Mudde Ki Baat कार्यक्रम में चर्चा करने वाले हैं भारतीय इतिहास के उस पन्ने की जो अक्सर जो है आपके सामने आते आते रुक जाता है। भारतीय इतिहास वैसे तो काफ़ी विस्तृत अपना कह सकते हैं कि पर फैलाए हुए है। इसमें आप देखते हैं उत्तर भारत के कई सारे राजवंश हैं। आप जब भारतीय इतिहास पढ़ना शुरू करते हैं तो प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास के बारे में जब पढ़ते हैं तो उन्हीं दौरान में दक्षिण भारत का एक बहुत ही संपन्न, बहुत ही प्रॉस्पेरस जो किंगडम है वो भी आप सुनते ज़रूर होंगे, लेकिन उनका इतिहास उतनी डीपली आपको पढ़ने को नहीं मिलता है या नहीं आप पढ़ते पढ़ते हैं कई बार जितना डीपली हम लोगों को नॉर्थ इंडियन स्टेट्स या और उनकी हिस्ट्रीज जो हैं वो पढ़ने को मिलती हैं। मसलन आपने तमाम सारे मगध के साम्राज्यों के बारे में पढ़ा होगा, तमाम सारे दिल्ली के राजवंश पढ़ते हैं आप, मुगल राजवंशों के बारे में पढ़ते हैं आप, अंग्रेजों में अंग्रेजों का भारत में इतिहास यानी कॉलोनियल जो स्टेट्स था उनका औपनिवेशिक जो केंद्र भारत हुआ करता था उसके बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के दौरान आप दक्षिण भारत के कई सारे राज्यों को मिस करते हुए ज़रूर देखते होंगे। इसी में आज हम आज के टॉपिक में, आज के Mudde Ki Baat में हम चोल राजवंश को पर, पर फोकस डालना आपके सामने चाहते हैं। उसके पीछे मेन एक रीज़न भी है क्योंकि अभी हाल ही में ये थोड़ा सा न्यूज़ में भी रहा है और इस चीज़ को आधार बनाते हुए हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि इसका हज़ारों वर्षों का जो इतिहास है उसमें कई सारे, क्योंकि हम जिस हिस्ट्री को थोड़ा कम पढ़ते हैं तो उसमें कई सारे मिथक भी होते हैं, कई सारे तथ्य होते हैं, तो उन्हीं तथ्यों और मिथकों का जो ये पूरा इतिहास है उसको एक लाइनअप रोल आपको देना चाहते हैं। डीपली तो आपको इसको अलग अलग पढ़ना ही पड़ेगा, लेकिन इसमें आज इसकी प्रॉस्पेरिटी और इसकी जो आ, कह सकते हैं महत्वता है उसके ऊपर हम प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे आपके समक्ष। जब भी हम बात करते हैं कि भारत एक सोने की चिड़िया है तो स्वाभाविक सी बात है कि कहीं ना कहीं आ, इससे हमें ये समझ में आना शुरू होता है कि जो प्राचीन भारतीय इतिहास रहा है या कभी भारत का इतिहास ऐसा भी रहा है जो बहुत ही ज़्यादा संपन्न था। और जब हम संपन्न राजवंशों की बात करते हैं तो दक्षिण भारत के राजवंश इनमें सबसे आगे पाए जाते हैं और उनमें में से चोल राजवंश का जो इतिहास है बहुत ही प्रमुख स्थान रखता है। अब यहाँ पर अगर हम विश्व इतिहास के तमाम सारे राजवंशों की बात करते हैं, world history में भी तमाम सारे राजवंशों की बात करें तो Cholas जो है या चोल वंश जो है ये भारतीय उपमहाद्वीप के बहुत बड़े कह सकते हैं राजवंशों में से एक है। लगभग 2000 वर्षों का इनका एक फला फूला साम्राज्य है। लेकिन वो साम्राज्य भले ही अंधेरे में रह गया हो, लेकिन कई सारे जो कह सकते हैं कि चाहे आप उनको भौगोलिक दृष्टिकोण से देख लीजिए, ठीक है, यानी किसी भी प्रकार की सामरिक परिस्थितियां रही हों, ठीक है, आप उन्हें राजनीतिक दृष्टिकोण से देख लीजिए, या फिर तमाम सारे कह सकते हैं जैसे वाणिज्यिक परिस्थितियां हों, इन सब में वाणिज्यिक परिस्थितियां हों, इन सब में कहीं ना कहीं चोल राजवंश अपने समय में अतुलनीय रहा है, जब तक कि उसका कह सकते हैं कि डिक्लाइन नहीं हो गया या ख़त्म नहीं हो गया, धीरे धीरे अंत नहीं हो गया या दूसरे राजाओं ने उसके ऊपर अपना अधिकार नहीं कर लिया तब तक। तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे, जानेंगे। लेकिन बात यह है कि यह खबर में क्यों आ रहा है, मतलब चोल राजवंश प्रेजेंट टाइम में खबर में क्यों है। दक्षिण भारत की फिल्में जो हैं आप लोगों को काफी आकर्षित करती होंगी, खासकर जब वो राजवंश की परंपरा पर, प्रणाली पर आधारित होती है। और इस परंपरा में आप सब लोगों को मालूम है, जैसे कि तमाम सारी पुरानी फिल्में भी आपने देखी होंगी या फिर नई फिल्मों में आपने आ, आ, कई सारी फिल्म्स देखी होंगी। उसी तरीके की एक फिल्म यहाँ पर है जो कि है ponniyin selvan. Ponniyin selvan, इसको शॉर्ट में पी एस वन कहा जा रहा है। इसको कई सारे भागों में प्रस्तुत किया जा सकता है। तो ponniyin selvan जो है वास्तविक रूप में ये एक उपन्यास है। ये क्या है? एक उपन्यास है जो कि तमिल भाषा में लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया है? Kalki Krishnamurthy जी के द्वारा। तो Kalki Krishnamurthy के द्वारा लिखा गया एक नॉवेल है जिसका नाम है ponniyin selvan. ठीक है, ponniyin selvan ये आप देख रहे होंगे, ठीक, ponniyin selvan पार्ट वन, और ये बेस्ड है, बेस्ड ऑन Kalki's Ponniyin Selvan, Kalki के द्वारा लिखा गया, जो Kalki का नाम मैंने यहाँ पर आपको दिखाया, Kalki Krishnamurthy का, और ये तमिल भाषा में लिखा गया है। इसमें तमाम सारे लोग कार्य कर रहे हैं, इसमें देख सकते हैं आप ए आर रहमान हैं, रवि वर्मन है, वगैरह वगैरह। 2022 में, शायद अक्टूबर 2022 में संभवतः इसकी रिलीजिंग है। तो अब जब ये इतिहास में है, आजकल फिल्में जो हैं काफ़ी ज़्यादा इतिहास में इंटरेस्ट दिखा रही हैं, और उस तरीके के एक ड्रामा फिल्म है ये, ठीक है, कह सकते हैं आप सीरीज पर बेस्ड है, इसीलिए पार्ट वन है ये। अब अगर हम इस ponniyin selvan की बात करते हैं तो मैंने कहा ये एक ऐतिहासिक उपन्यास है। 1955 में पांच भागों में इस पुस्तक को जारी किया गया था। पुस्तक के रूप में इस पूरे उपन्यास को जारी किया गया था। इसके फाइव अलग अलग पार्ट्स हैं, तो हो सकता है कि फाइव अलग अलग पार्ट्स में ये फिल्म भी आए, ठीक है। लेकिन जैसे आपने बाहुबली देखी थी, राजवंश पर आधारित थी, उसी प्रकार से ये भी राजवंश पर आधारित है। और ये जिस राजवंश पर आधारित है ये चोल राजवंश है। ये कौन सा राजवंश है? चोल राजवंश है। कहा जाता है कि Kalki Krishnamurthy ने जब इस नॉवल को लिखा है तो काफी ज्यादा रिसर्च किया है, उन जगहों को विजिट किया है, कई बार वो श्रीलंका इत्यादि और जो दूसरे पड़ोसी देश हैं उन जगहों पर उन्होंने यात्रा करने के बाद इस नॉवल को लिखा है। तो काफी ऐतिहासिक इसको माना जाता है, तो इसीलिए ये काफी ज्यादा न्यूज में है। तो हम लोगों को समझना चाहिए अब चोल राजवंश के बारे में। चोल राजवंशों का इतिहास अगर हम पढ़ेंगे तो ये दक्षिण भारत के प्रमुख इतिहासों में से या राजवंशों में से एक माना जाता है। आप दक्षिण भारत का ये हिस्सा आप देख सकते हैं चोल राजवंश की कहीं ना कहीं गाथा को बताता है। पर यह तो बहुत छोटा सा इतिहास है, ये तो बहुत छोटा सा क्षेत्रफल आपको यहाँ पर दिख रहा है जो कि चोल राजवंश से संबंधित है।
इसके विस्तृत राजवंश के ऊपर भी हम लोग धीरे धीरे पढ़ेंगे। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है प्राचीन दक्षिण भारतीय राजवंश है। अगर हम देखें तो ये जो राजवंश है ये केवल भारतीय इतिहास में ही नहीं, आस पड़ोस के या कह सकते हैं विश्व के और खासकर भारतीय दक्षिण भारतीय उपमहाद्वीप का जो हिस्सा है उस इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। क्योंकि जैसे जैसे अभी आप आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये राजवंश दक्षिण भारत के उपमहाद्वीपीय प्रांत में, जैसे कि ये श्रीलंका से लेकर के इधर आपको दक्षिणी पूर्वी एशिया की तरफ जो है आपको प्रचार इसका प्रसार इसका देखने को मिलेगा। तो लगभग लगभग 2000 साल का जो इतिहास है इसकी शुरुआत जो है वो थोड़ा सा गुमनाम है, लेकिन अपने मध्य क्रम में जब ये पहुंचता है, मध्य चोल राजवंश जब आता है, जो कि अगर हम देखें तो चोल राजवंश को तीन अलग चार अलग अलग भागों में डिवाइड करके पढ़ा जा सकता है। इसमें से जो तीसरा भाग है वो ही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो ही महान साम्राज्य का दर्जा देता है। चोल राजवंश शुरुआत में साम्राज्य नहीं है, बस थोड़ा सा एक कह सकते हैं कि आ, कुछ राजाओं के द्वारा शासित किया जाने वाला प्रदेश है, जो कि यहाँ छोटे से मदुरई से शुरू होता है, ठीक है, इस छोटे से प्रांत से इधर कहीं से, ठीक है। तो ये जो पोर्शन आप देख सकते हैं, यहां से ये शुरू होने वाला छोटा सा राजवंश है, उसके आसपास के कुछ जगहों तक इसका शासन था। लेकिन जब मध्य चोल राजवंश तक जब हम पहुंचते हैं तब हम इसका विस्तृत विस्तार देखते हैं, न सिर्फ भारत में दक्षिण से दक्षिण भाग तक और उत्तर तक, बल्कि इसके आसपास के दूसरे जो छोटे छोटे विदेशी राजवंश हैं उनको भी ऑक्यूपाई करता हुआ ये दिखाई देता है। तब जाकर के उसको एक साम्राज्य का दर्जा मिलता है, तो वहां तक भी हम पहुंचेंगे। उसके बाद धीरे धीरे डिक्लाइन शुरू हो जाता है। पहले भारत की अगर हम बात करते हैं, शुरुआती चोल शासक की अगर हम बात करेंगे तो ये मुख्य रूप से दक्षिण भारत के एक क्षेत्र में राज्य करते थे, एक सीमित क्षेत्र था, जैसा कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया। हालांकि इन राजवंशों की जानकारी जो है कुछ ताम्रपत्रों वगैरह से मिलती है और बहुत सारी जान, जानकारी जो है दक्षिण भारत के राजवंशों की जानकारी अशोक जो था, सम्राट अशोक मौर्य वंश का, उस सम्राट अशोक के तेरहवें शिलालेख में दक्षिण भारत के कई सारे राज्यों का वर्णन किया गया है, जिसमें चोल, चेर, पांड्य वगैरह सब हैं। तो चोल वंश का भी राजवंश वहां पर हमको देखने को मिलता है, जो कि तेरहवें शिलालेख में अशोक की जान अशोक के तेरहवें शिलालेख में जानकारी देता हुआ दिखाई देता है। चोल शासकों की सबसे पहली जानकारी की अगर हम बात करेंगे, जैसे कि मैंने कहा कि अगर पूरे चोल राजवंश को हम चार भागों में डिवाइड करें, चार भागों में डिवाइड करें, तो इन चार भागों में पहला भाग अगर हम तीन सौ ईसा पूर्व से शुरू करते हैं तो लगभग 2000 साल से पहले की बात हो गई, ठीक है, 2300 साल पहले की बात हो गई। तो दो लगभग जो है 300 ईसा पूर्व की अगर हम बात करते हैं तो वहां से मिलनी शुरू होती है। और तमाम सारे जो संगम लिटरेचर्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया भी कि संगम लिटरेचर्स के अलावा अशोक के शिलालेख इत्यादि में, ताम्राभिलेख आदि में इस तरीके के राजवंशों की शुरुआत की कहानी मिलती है। लेकिन यहां ध्यान रखना है कि अपने फर्स्ट फेज में ये साम्राज्य का दर्जा जो है प्राप्त नहीं कर पाता है।
यानी कि एक बहुत ही प्रॉस्पेरस जो कह सकते हैं कि किंगडम होना चाहिए, उसका दर्जा इसको नहीं मिलता है। ये दर्जा मध्य में मिलेगा जब हम तीसरे फ़ेज़ में जाएँगे तब। तो पहले दौर में 300 ईसा पूर्व से लेकर के 200 ईसा पूर्व तक के तमाम सारे जो चोल राजा हैं उनका साक्ष्य मिलता है। इसमें पहले दौर में सबसे प्रमुख अगर शासक की बात करते हैं तो करिकाल है, जो कि इस तरीके से आप यहाँ देख भी पा रहे हैं, ये करिकाल का ही एक दृश्य है। करिकाल के अलावा तमाम दूसरे राजा हैं, करीब पंद्रह राजाओं का उल्लेख हमको देखने को मिलता है तमिल साहित्य और रचनाओं में, और तमाम सारी जो ब्रॉन्ज की कह सकते हैं प्लेट्स मिली हैं वहाँ से दक्षिण भारत में इतिहास के साक्ष्यों के रूप में, उसमें पंद्रह से अधिक कह सकते हैं महान चोल राजाओं की कहानी हमको देखने को मिलती है, जिसमें करिकाल, पेरुनार किल्ली और नेदुन्नल किल्ली और नलन किल्ली का भी नाम इसमें शामिल होता है। तो इसमें से ये वाला नाम थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, करिकाल का नाम थोड़ा सा आता है प्राचीन शुरुआत जब हो रही है चोल राजवंश की। तो लेकिन अगर हम दूसरे दौर की बात करते हैं तो 200 शताब्दी ईस्वी की अगर हम बात करते हैं 200 ईस्वी से लेकर के 800 ईस्वी तक ये निर्धारित किया गया है दूसरा वंश। तो जो चार पार्ट है उसमें से दूसरा वाला जो पार्ट है वो हमको 200 ईस्वी से लगभग लगभग देखने को मिलता है। और क्योंकि इस इतिहास का बहुत ज़्यादा स्रोत अवेलेबल नहीं है, सोर्स अवेलेबल नहीं है, इसीलिए हिस्टोरियंस जो हैं चोल राजवंश के इस पर्टिकुलर सेकंड वाले फ़ेज़ को, द्वितीय फ़ेज़ जो है या द्वितीय कालखंड जो है चोल राजवंश का, उसको अज्ञात काल का दर्जा देते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सोर्सेज जो है इसमें अवेलेबल नहीं है। और ये भी माना जाता है कि शायद इसलिए भी अवेलेबल नहीं है क्योंकि इस समय जो दक्षिण भारत के दूसरे कॉन्टेम्प्रेरी जो रूलर्स थे या फिर राजवंश थे समकालीन, जिसमें पांड्य और पल्लवों का नाम आता है, इन्होंने थोड़ा अपने आप को प्रचार ज़्यादा किया था या प्रसारी ज़्यादा किया था, तो उस समय भी चोल वंश है लेकिन थोड़ा सा दबा हुआ है, जबकि उस समय पल्लव और पांड्य राजवंशों का जो शासन है वो ज़्यादा दिखाई देता है। तो ये है आपका दूसरा राजवंश या दूसरा फ़ेज़। तीसरे फ़ेज़ की बात करते हैं, यही सबसे महत्वपूर्ण है, जो कि 848 ईस्वी से लेकर के 1070 ईस्वी तक रहता है और इसी दौर में साम्राज्य का सबसे ज्यादा विकास हुआ है। इसमें दो राजा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हैं और इनका नाम चोल राजवंश में आपने सुना ही होगा अगर थोड़ा बहुत भी इतिहास पढ़ा है, जिसमें एक है राजराज चोल, जिसे राजराज प्रथम भी कहा जाता है, और दूसरा है राजेंद्र चोल या राजेंद्र चोल प्रथम जिसको भी कहा जाता है। ये दोनों जो हैं पिता पुत्र जो हैं बहुत ही फेमस रहे हैं तीसरे राजवंश में। और जो इस राजवंश का जो प्रसार है, चाहे वो भारत के उत्तरी प्रांत में हो, दक्षिण भारत के शीर्षतम तक हो, या कह सकते हैं सबसे नीचे वाले हिस्से तक हो, या फिर आसपास के जो छोटे मोटे और जो कंट्रीज थी उस पर हो, या फिर दक्षिण भारत के प्रमुख आ, समुद्री व्यापारी जो मार्ग है उस पर कब्जे को लेकर के हो, उन सब का इतिहास जो है इन दो राजाओं पर बहुत ज़्यादा डिपेंड होता है।
साम्राज्य का जो चौथा भाग है और जो आखिरी भाग है वो ग्यारहवीं से लेकर के तेरहवीं सदी तक रहा है। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि तीसरा साम्राज्य का जो काल है वो सबसे ज्यादा फेमस रहा है। तो जरा देखते हैं, जिसको समझने का प्रयास करते हैं कि उसमें क्या फेम मिला है। तीसरे यानी कि मध्यकालीन चोल शासन की स्थापना, इसको लेकर के मेंस में कई बार क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, इसको लेकर के मेंस में कई बार प्रश्न बने हैं। और अभी इस सेशन के अंत में मैं आप लोगों को इस अध्याय से संबंधित प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चंस जो हैं वो किस प्रकार से बनाए जा सकते हैं उसका भी एक आपको अवलोकन करते हुए दिखाऊंगा, और आप प्रयास करिएगा उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की और मेंस की आंसर राइटिंग करने की। क्या क्वेश्चन बनेगा उसको सेशन के अंत में हम आपसे डिस्कस करेंगे। 848 ईस्वी में विजयालय नाम के एक व्यक्ति ने इसकी स्थापना करी थी, ऐसा माना जाता है। तो विजयालय या विजयालय प्रथम नाम से इसको काफी ज्यादा नाम मिलता है। कई बार जब आपसे पूछा जाता है, डायरेक्टली भी पूछा जाता है कि चोल वंश की स्थापना किसने करी है, तो आप वहां यही पढ़ते हुए नाम देखते होंगे कि चोल वंश की स्थापना विजयालय प्रथम ने करी थी। लेकिन इसके पहले भी अगर देखा जाए तो मैंने आपको बताया कि चोल वंश जो है वो शुरुआत में ही है और जिसके प्रमाण आपको प्राचीन समय में अशोक के शिलालेखों तक से मिलते हैं। तो वहां से अगर यहां तक का सफर देखा जाए तो काफी हद तक गुमनाम है, लेकिन यहां से गुमनाम इतिहास तेजी से उजागर होगा। इसके बाद के जो चोल राजा हैं उन्होंने तमाम जो दक्षिण भारत के दूसरे राजवंश थे उनको पराजित किया है और पराजित करके किंगडम जो है अपना जो साम्राज्य है उसका विस्तार किया है और अपनी राजधानी जो है वो क्या बनाई है, तंजौर बनाई है। तो ये देख सकते हैं तंजौर या तंजावुर जिसको आप बोलते हैं, ये इनकी कैपिटल हो गई। तो ये कैपिटल काफी लंबे समय तक बनी रही, लगभग 200 साल तक, ठीक है। और फिर अगर हम यहां पर बात करते हैं तो नौ सौ पिचासी ईस्वी में, जैसे दो राजा राजाओं का नाम मैंने बताया, राजराजा और राजेंद्र प्रथम। तो राजराजा जो राजराजा चोल जो है वो विजयालय के बाद जब शासक बनते हैं नौ सौ पिचासी ईस्वी में, 985 ईस्वी में, तब उन्होंने भी पल्लव, पांड्य, चालुक्य और चेर राजाओं को बुरी तरीके से पराजित करके अपना जो साम्राज्य है, ये ये वाला जो साम्राज्य है, इस साम्राज्य को काफी हद तक विस्तृत कर दिया है। ये जो पूरा ब्लू एरिया आप देख रहे हो, ठीक है, ये काफी बड़ा, इसमें श्रीलंका का भी अभी नाम लूंगा मैं, लेकिन आप पहले भारत के हिस्से में देखिए, यहाँ वाले हिस्से में देखिए, ठीक है। तो इतना बड़ा सा इन्होंने ये कह सकते हैं कि साम्राज्य जीता है और तब जाकर के इनके राजवंश को साम्राज्य का दर्जा मिल रहा है। राजराजा चोल के समय में ही साम्राज्य का विस्तार दूसरे देशों में हुआ, क्योंकि ये जो है ये इन्होंने राज्य विस्तार की नीति को अपनाया था, ठीक है। कई सारे राजा ऐसे हैं जो केवल साम्राज्य की सुरक्षा के तौर पर अपने साम्राज्य को सुरक्षित रखते हैं, राज्य विस्तार में उनका बहुत बड़ा योगदान नहीं होता है। लेकिन कई सारे ऐसे राजा होते हैं जो आ, जो सामरिक महत्व को ध्यान में देते हुए तमाम सारे राजाओं से संधि या तो करते हैं या फिर उन राजाओं को, उन राज्य क्षेत्रों को जीतते हैं, व्यापारिक मार्गों को अपने कब्जे में करते हैं, करके अपने साम्राज्य का विस्तार करते हैं। तो इस प्रकार के राजाओं में अगर एक नाम लिया जाए तो राजराज चोल का है। और इसी ने सबसे पहले अपनी ये राज्य विस्तार की नीति को जब फॉलो करना शुरू किया तो अपने भारत में तो राज्य विस्तार किया ही, और भारत से जुड़ा हुआ जो सीमांत कह सकते हैं एक और देश है जो कि श्रीलंका उस समय सिलोन के नाम से जाना जाता था, उस सिलोन या सिंघल राज्य के ऊपर इसने क्या किया, आक्रमण किया। इस प्रकार से दक्षिण भारत का ये पहला राजवंश है आपको चोल के रूप में देखने को मिलता है राजा, जो श्रीलंका पर क्या करता है, अधिकार कर लेता है। क्लियर हो रही बात? तो ये एक साम्राज्यवादी विस्तारवादी नीति थी जिसके कारण जो है श्रीलंका के ऊपर यहां पर इसको जीत हासिल होती है। इसके बाद जब इसका बेटा और जो इसका उत्तराधिकारी है 1014 ईस्वी में गद्दी पर बैठा, जिसका नाम है राजेंद्र चोल, जब ये राजा बनता है तो ये ये वाला जो क्षेत्र इनके पिता ने जो जीता था, इस क्षेत्र में उत्तर की ओर विस्तार करना शुरू करते हैं। तो ये जो आप पिंक कलर वाला पॉइंट देख रहे हैं जिसमें उड़ीसा है, बंगाल है, ये वाले प्रांत को राजराज चोल के बाद में आ, उनके बेटे राजेंद्र चोल ने जीतना शुरू किया है। और जिस समय बंगाल पे हमला किया गया उस समय बंगाल में पाल शासकों का शासन हुआ करता था। तो पाल राजाओं के ऊपर आक्रमण करने के लिए राजराज चोल को गंगा नदी पार करके जाना पड़ा और गंगा नदी नदी पार करके उन राजाओं के ऊपर आक्रमण करके उन्हें भी अपने साम्राज्य में मिला लिया। इस प्रकार से दक्षिण भारत में चोल राजवंशों में पहला राजा है जिसने बंगाल को जो है जीता है। और बंगाल को जीत करके जब वो वापस आते हैं तो दक्षिण भारत में जो कृष्णा नदी आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो कृष्णा नदी है, इस दक्षिण भारत में कृष्णा नदी के किनारे एक नगर की स्थापना करी है जिस नगर का नाम है गंगई कोंडा चोलपुरम। क्या नाम है? गंगई कोंडा चोलपुरम। ठीक है, ये गंगई कोंडा चोलपुरम जो है बहुत ही फेमस है ये। और गंगई कोंड की उपाधियां भी लेने यहाँ पे राजा शुरू करना आ, करना शुरू कर देते हैं। और गंगई कोंडा चोलपुरम नगर की स्थापना का मतलब ही हो गया कि ये वो नगर है, ये उस चीज की याद में बनाया जा रहा है जिसमें चोल राजाओं के द्वारा गंगा के आगे के साम्राज्य को जीता गया है, क्योंकि इन्होंने पाल राजवंश को हराया था बंगाल का। ठीक है, तो इसलिए ये नाता यहाँ पर जुड़ता है। और ये जो बंगाल की खाड़ी का जो हिस्सा है, जिसे आज आप बंगाल की खाड़ी देते हैं, ये नाम अंग्रेजों के द्वारा दिया गया था। बंगाल की खाड़ी से पहले अगर देखेंगे आप तो इसे कलिंग झील के नाम से जाना जाता था। बंगाल की खाड़ी को कलिंग झील के नाम से जाना जाता था। और कलिंग झील से पहले ये वाला जो प्रांत है जिसे आप बंगाल की खाड़ी कहते हैं, इसे चोल झील के नाम से जाना जाता था, चोल झील। तो ये चोल झील नाम यहीं से आ रहा है क्योंकि Cholas ने वहां तक अपना विस्तार कर लिया है। तो चोल झील का नाम बाद में बदल करके आपका आ, कलिंग झील हो जाता है, कलिंग झील। और कलिंग झील के बाद जब ब्रिटिशर्स आते हैं तब इसका नाम जो है वो बंगाल की बंगाल की खाड़ी कर देते हैं। बंगाल की खाड़ी विश्व की सबसे बड़ी खाड़ियों में से एक है।
ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी को चोल झील का नाम दिया गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि ये सारे के सारे जो प्रांत हैं, जैसे कि चोल साम्राज्य की आप देख रहे हैं, अभी राज्यों की स्थिति देख रहे हैं, तो आपको दिख ही रहा है कि ये आ, आ, समुद्र प्रांतीय इलाके हैं, या यूँ कह सकते हैं कि इनके राज्यों की जो सीमाएँ हैं वो समुद्र के साथ जुड़ रहा है। तो इनके पास में नौसेना भी है। तो चोल नौसेना उस समय एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी नौसेना में से एक थी, ये भी माना जा सकता है। और इसके प्रमाण इस बात से भी मिल सकते हैं कि इसी नौसेना का इस्तेमाल करते हुए इन राजाओं ने जितने भी समुद्री प्रांत थे जो इनके राज्य के आसपास जुड़े हुए थे, उनको पूरी तरीके से विजय कर लिया है। ठीक है, तो जैसे राजेंद्र चोल की बात करते हैं, राजेंद्र चोल ने दक्षिण एशिया में मालदीव्स हैं, ठीक, इसके अलावा Sri Lanka, Malaysia, Thailand, Vietnam, Cambodia, Indonesia, Philippines, Singapore, ऐसे कई सारे राज्यों पर शासन किया। इनफैक्ट मैं आपको ये बता दूँ कि जब चोल राजवंश समाप्त होता है तो भारत से भले चोल राजवंश समाप्त हो जाते हैं, लेकिन अंत में सिंगापुर तक और फिलीपींस तक जो है आप देखोगे तो इनके साम्राज्य भारत से समाप्त होने के बाद इन विदेशों में जारी रहे हैं। तो ये दक्षिण भारतीय चोल राजवंश ही थे जो इतने प्रभावशाली थे। ठीक है, तो इन जगहों पर रहा। इसके अलावा अगर हम देखें तो चाइना के साथ इनके व्यापारिक संबंध भी थे। क्यों, उसका भी रीजन है कि ये जो पश्चिमी एशिया के जो देश हैं या फिर अरब कंट्रीज जो थी, इन अरब कंट्रीज का यहाँ से इस तरीके के समुद्री मार्ग से व्यापार होता था चीन के साथ। ठीक है, जिसमें आपको आ, मैंने शायद यहाँ पर थोड़ा गलत बना दिया, ये ब्लू वाली लाइन यहाँ से आप जोड़ लीजिए, ये इस तरीके का व्यापारिक मार्ग भी हुआ करता था। अब ये जो व्यापारिक मार्ग है इसमें क्या होता था उस समय तमाम सारी जो आ, आ, क्योंकि ये व्यापारिक मार्ग समुद्र से है तो समुद्र में व्यापार होने के लिए समुद्री जहाज की आवश्यकता होगी और इतनी लंबी दूरी तय करने के लिए उन्नत किस्म के जहाज होने चाहिए थे। तो शुरुआत में बहुत ज़्यादा उन्नत किस्म के जहाज नहीं थे, तो इन जहाज़ों को रिफ्यूलिंग करने के लिए या फ्यूलिंग करने के लिए, ईंधन के लिए दक्षिण भारत के इस प्रांत में और यहाँ पर जो है वो रुकना पड़ता था इन जगहों पर। लेकिन जैसे जैसे जो है हम ये कहते हैं कि उन्नत होती गई जहाज़ों की स्थितियां, भारत के इस प्रांत के किनारे जो है जहाज़ों का रुकना बंद हो गया और इतनी बड़ी यात्रा में इन जगहों पर जाकर के ये जहाज रुकने लगे। अब इस वजह से भी राजेंद्र प्रथम ने इन जगहों पर आक्रमण करके इस पूरे रूट पर कब्जा किया, क्योंकि अगर यहाँ पर ही जहाज रुक रहे हैं तो इस रूट पे कब्जा करने का हक जो है वो यहाँ के प्रांतीय साम्राज्य को था। तो इसलिए इन प्रांतीय साम्राज्यों को जीतना आवश्यक हो गया, जिससे कि इस पूरे के पूरे रूट पर कब्जा रहे। और इस रूट पे कब्जा होने का मतलब है कि आपको चीन के साथ संबंध बनाना था, तो चीन के साथ इन्होंने व्यापारिक संबंध बनाए और राजेंद्र चोल ने कई सारे राजनयिक जो है डेलीगेट्स जो है वो चीनी दरबार में भेजे और वहां पर अपने जो राजदूत वगैरह हैं उनको भी अपॉइंट किया।
तो एक तरीके से अगर हम ये देख देख रहे हैं कि चोल राजवंश जो है राजनयिक तौर पर भी बहुत स्ट्रांग हैं, अपने राज्य का विस्तार भी अच्छे तरीके से करना जानते हैं, राज्य की रक्षा करना अच्छे तरीके से जानते हैं। इन लोगों ने बहुत सारे मंदिरों का भी निर्माण कराया है और बहुत ऊंचे ऊंचे विमान वाले मंदिरों का निर्माण कराया है। इन्हीं राजाओं के द्वारा दक्षिण भारतीय जो द्रविड़ शैली है मंदिरों की, उसका बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि प्रचार भी हुआ है जो आप देखोगे। दक्षिण पूर्वी एशिया के कई देशों में भाषा है, कला है और धर्म है, वास्तुकला है, ये सब भारतीय संस्कृति का खासा असर आपको देखने को मिलता है, जिसमें से दो असर मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूं। आप शायद पहचान रहे होंगे, ये बाली का टेम्पल है, ठीक है, इंडोनेशिया में बाली हिंदू धर्म का एक कह सकते हैं रिप्रेजेंटेटिव वहां पर दिखाई देता है। और वियतनाम में चाम संस्कृति जो है, जो दक्षिण भारत की, वो भी आपको यहाँ पर दक्षिण एशियाई देशों में देखने को मिलती है। चाम संस्कृति के जो शिव मंदिर हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो इनका जो विस्तार है उसकी झलक आज भी हमको दक्षिण भारत में देखने को मिल ही जाती है बहुत अच्छी तरीके से। चोल साम्राज्य में दूसरी सब चीजों की बात करते हैं, ये तो राज्य विस्तार की बात हो गई। इनकी कृषि व्यवस्था काफी उन्नत थी। इनफैक्ट हम ये कह सकते हैं कि जो जो राजस्व है उसका काफी राजस्व जो है उसका काफी बड़ा हिस्सा वो इसी चोल साम्राज्य से देखने को मिलता है हमको, कृषि से देखने को मिलता है हमको। और कृषि को सपोर्ट करने के लिए यहाँ के राजा जो थे वो काफी बड़ा योगदान देते थे, जिसमें बड़े बड़े तालाब बनाना। देखिए आप ये समझिए कि यहाँ पर जो नदियां हैं, यहाँ पर जो नदियां हैं वो सदावाहिनी नहीं है। सदावाहिनी समझते हैं ना, सदावाहिनी नदियां नहीं है, ऐसी नदियां नहीं है जिनमें वर्ष भर पानी रहता हो। तो ये जो पानी है ये इकट्ठा करना पड़ता था, ठीक है। दक्षिण भारत में जो नदियां हैं उनमें पानी जो है वो सीजनल आता है। उत्तर भारत में जो नदियां हैं वो ग्लेशियर के पिघलने से पानी आता है, तो उनमें वर्ष भर पानी रहता है। लेकिन लेकिन दक्षिण भारत में ऐसा नहीं है। कावेरी नदी एकमात्र ऐसी नदी है जो दक्षिण भारत में हमेशा जो है वो सदावाहिनी नदी के रूप में रहती है। इसीलिए प्रेजेंट टाइम में आप देखते हैं तो कई बार आपको कावेरी नदी पर जल विवाद भी देखने को मिलता है। इसके अलावा दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट नदी आपको कृष्णा मिलती है। तो ये सदावाहिनी नदियां नहीं है, इसलिए वहां पर तालाब बनाए जाते थे, कुंड बनाए जाते थे, ठीक है। जैसे आपने गंगई कोंड चोलपुरम जो आपने देखा है, वहां पर भी एक बड़ा सा कुंड तालाब बना हुआ है, ठीक है। तो ये भी बात है। सिंचाई व्यवस्था में ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट थी और इनकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी ज्यादा थी क्योंकि कृषि को ये बहुत बढ़ावा देते थे। साथ ही साथ अगर हम दूसरे व्यवसाय की बात करते हैं तो रेशम उत्पादन में काफी आगे रहे हैं। और ये वाला जो सिल्क रूट था, जो दक्षिण भारत का आपको मैंने सिल्क रूट दिखाया है, इस सिल्क रूट पर इनकी आ, बहुत पकड़ थी। दक्षिण भारत में इन्हीं के समय में कांजीवरम कांजीवरम जो सिल्क साड़ियां हैं, सिल्क की जो साड़ियां हैं वो काफी ज्यादा फेमस होनी शुरू होती हैं, सिल्क की जो साड़ी है से रेशम की, ठीक है, कांजीवरम रेशम उसकी साड़ी। इसके अलावा कपास और धातु, और धातु में खासकर सोना और चांदी, खासकर सोना और चांदी, इनका व्यापार विदेशी साम्राज्यों के साथ बहुत ज्यादा मात्रा में होता था। तो हमको ये देखने को मिल रहा है कि साम्राज्य जो है केवल इसी आधार पर आगे नहीं है कि वो लूट, मतलब जो है वो अटैक करता हो, दूसरे साम्राज्य को विजित करता हो, हर तरीके से एक जो एक जो प्रबुद्ध और साम्राज्यशाली साम्राज्य को जो करना चाहिए वो सारे काम हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अपनी प्रजा का ध्यान रखने के लिए ही कृषि व्यवस्था को इतना संपन्न बनाया गया था। सिल्क रूट पर कब्जा किया गया था। मंदिर जो है उस समय बैंक की तरह काम करते थे और कई सारी आपात स्थितियों में उन मंदिरों के द्वार खोल करके लोगों को दिया जाता था, जब कई बार बाढ़ वगैरह आ जाती थी। तो विशालकाय मंदिरों की स्थापना का एक उद्देश्य ये भी रहा है। इसके अलावा कई सारे राजाओं ने कई सारे अस्पताल भी बनवाए हैं, जिसमें से एक अस्पताल है वीर सोलन, जो कि वीर rajendra chola के द्वारा निर्मित किया गया था। तो वीर सोलन क्या है, ये उस समय के राजा के द्वारा बनवाया गया आ, कह सकते हैं साम्राज्य, जो उस समय के ताम्रपत्रों में और इनके अभिलेखों में हमको देखने को मिलता है। वीर rajendra chola का अभिलेख है, उसमें ये बात वर्णन किया गया है कि इन्होंने वीर सोलन नाम का एक अस्पताल भी बनवाया है। तो यह ये सब चीजें स्पष्ट करती हैं कि वो कहीं ना कहीं जो राजवंश है वो जो जनता है उनके राज्य के जो प्रजा है उसका काफी ख्याल रखती है। इसके अलावा मूल तौर पर अगर हम देखें तो चोल राजवंश जो है वो केंद्रीकृत ही है, केंद्रीकृत है, लेकिन क्योंकि साम्राज्य काफी बड़ा होना शुरू हो चुका था इसलिए सत्ता का विकेंद्रीकरण होना जरूरी हुआ। और विकेंद्रीकरण को लेकर के जो बड़े-बड़े साम्राज्य के अंदर जो राज्य हुआ करते थे उन राज्य को मंडलम बोला गया। ठीक है, मंडलम जो है आगे नाडु में विभाजित हुए, कोट्टम में विभाजित हुए और कुर्रम में विभाजित हुए। इस तरीके से आपको डिसेंट्रलाइजेशन भी देखने को मिलता है। और इन सब चीजों के संचालन के लिए समितियां बनाई जाती थीं और ये सारी समितियां जो हैं डायरेक्टली राजा और राजा की जो प्रमुख संस्थाएं हैं उनको रिपोर्ट करती थी। तमाम सारे उर बनाए जाते थे। ठीक है, तो ये इस तरीके से हमको ये भी देखने को मिलता है कि जब साम्राज्य बड़ा हुआ तो इन्होंने डिसेंट्रलाइजेशन पद्धति भी अपनाई है। तो वर्तमान समय में जो भारत की शासन प्रणाली है वो कहीं ना कहीं यहां से हमको देखने को मिलती है कि इन्होंने भी इसको कभी अपनाया था। ठीक है, आखिरी इकाई में आखिरी इकाई में शासकीय और प्रशासकीय निर्णय लेने के लिए समितियां होती थी, जैसा कि मैंने आपको बताया। समितियां इन स्थानीय निकायों को अधिकार संपन्न बनाती थी।
से निर्णय प्रक्रिया को रफ्तार मिलती थी। कहने का मतलब जैसे डिसेंट्रलाइजेशन प्रोसेस में क्या होता है कि केंद्र की शक्ति जो है वो राज्यों में और राज्यों की शक्ति जो है वो ग्राम में, पंचायतों में विभाजित होती है। तो इस प्रकार की लोकल सेल्फ गवर्नेंस की जो पद्धतियां हैं वो लागू की गई थी, लेकिन लोकल सेल्फ गवर्नेंस जो है वो आ, आ, कह सकते हैं कि स्वतंत्र इकाई न बनने लगे या फिर अपनी मनमर्जी से हिसाब से काम न करने लगे, उनको कंट्रोल करने के लिए समितियां बनती थी। इन समितियों पर तेजी से विचार हो जाता था। तो इन सब माध्यमों से आपको ये पता चला कि एक काफी प्रभावशाली साम्राज्य जो है वो हमारे दक्षिण भारत का चोल राजवंश में है। धीरे धीरे पांड्य शासकों ने फिर इसके ऊपर कब्जा करना शुरू कर दिया और अन्य दक्षिण भारतीय राजवंश जो हैं वो इसको डिक्लाइन कर देते हैं। तो आशा करते हैं कि ये जो झलक मैंने दिखाने का प्रयास किया है आपको चोल राजवंश का, ये आपको जरूर समझ में आया होगा। और इससे संबंधित जो प्रश्न है उसमें से पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार और स्क्रीनशॉट लेकर के इस क्वेश्चन का आंसर हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और संभवतः इससे आपको दक्षिण भारत के राजवंशों को जानने का और उत्साह जगा होगा, क्योंकि मैंने अभी आपको एक ओवरलुक दिया है। इनके डीप स्टडीज करना भी बहुत जरूरी है, जरूर करिएगा। फिलहाल पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस किसने बंगाल और बिहार के पाल राजा महिपाल को हराने के बाद अपनी जीत के उपलक्ष्य में गंगई कोंडा चोल चोलपुरम नामक एक नई राजधानी का निर्माण किया था मदुरई के बाद? चार ऑप्शंस हैं, इनमें से कौन सा सही है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। दूसरा प्रश्न है, कोलोथुंग चोल तृतीय से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। उन्होंने होयसाल, मदुरई के पांड्य, वेनाड के चेरा, इलम, सिंघल राजाओं के साथ साथ वेलनाडु नेल्लोर के चोड़ों के खिलाफ युद्ध में जीत हासिल करी। चोड़ राजवंश, चोल राजवंश दो अलग अलग राजवंश हैं, तो उनको पराजित किया है। एक स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है कोलोथुंग से संबंधित, उन्होंने कुंभकोणम के पास त्रिभुवनम में सब, में सबवेश्वर या कंपा हरेश्वर मंदिर की शुरुआत की, जिसे द्रविड़ वास्तुकला का एक महान नमूना माना जा सकता है। क्या ये इन्हीं के समय में हुआ है? इन दोनों स्टेटमेंट्स के बारे में क्या है? पहला सही है, दूसरा सही है, दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं? इस क्वेश्चन का आंसर भी आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दीजिएगा। और साथ ही साथ 250 शब्दों में इस प्रश्न का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका आंसर लिख करके हमें भेजिएगा। अपने साम्राज्य के सबसे उन्नत काल 850 से 1200 के दौरान चोल राज्य अपनी विशिष्टता और नवीनता के लिए जाना जाता था। इस पर 250 शब्दों में टिप्पणी लिखिए। इन प्रश्नों के उत्तर आप हमें कहां भेजेंगे? आप हमें इस क्यूआर कोड को स्कैन करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और यहां पर अपने आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं और अपने जो आंसर राइटिंग है उसे लिख करके भेज भी सकते हैं, या फिर आप हमें टेलीग्राम लिंक पर इस तरीके से जुड़ सकते हैं अगर आप क्यूआर कोड स्कैन नहीं कर पा रहे हैं। इसके अलावा किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए या फिर सहायता के लिए आप हमसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। आशा करते हैं आज का ये सत्र आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। मुलाकात करेंगे इसी तरीके की दूसरे Mudde Ki Baat प्रोग्राम में दूसरे कार्यक्रम को लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।